बीजेपी पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया जैसलमेर के दौरे पर रहे। हरियाणा की जीत, राजस्थान में उपचुनाव, खींवसर सीट पर चुनौती और पार्टी में बड़ी जिम्मेदारी मिलने को लेकर खुलकर बातचीत की। हरियाणा की जीत के बाद कद बढ़ने के सवाल पर सतीश पूनिया ने कहा कि पार्टी का कार्यकर्ता हूं, जो जिम्मेदारी तय करनी है वो पार्टी करेगी। मुझे खुशी है कि मैं विनिंग टीम का हिस्सा हूं। पार्टी ने जिम्मेदारी दी और विश्वास पर खरा उतरा। पार्टी के एसेट्स हैं हमारे बारे में हम नहीं, पार्टी निर्णय करती है। मंत्री किरोड़ीलाल मीणा एसआई भर्ती परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर पूनिया ने कहा है कि सरकार ने इस विषय के लिए एक कमेटी बनाई है, इसमें एक सीनियर मंत्री हैं, सभी जगह इसकी चर्चा कर रहे हैं क्योंकि सभी पक्षों को सुनना जरूरी है। मुझे लगता है कि समय पर सरकार योग्य निर्णय करेगी। उपचुनाव में सबसे ज्यादा चर्चित सीट खींवसर की है। इस सीट पर पूनिया ने कहा कि पिछली बार हम खींवसर में करीब ढाई हजार वोटों से हारे थे। मुझे लगता है पिछली बार इस बार की स्थिति में बहुत परिवर्तन है क्योंकि अब सरकार आ चुकी है। राजस्थान का जन्मा जनमानस अक्सर सत्ता और सरकार के साथ तालमेल बिठाकर चलता है। डबल इंजन की सरकार का राजस्थान का चुनाव में पार्टी को फायदा मिलेगा।
राजस्थान के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और हरियाणा के चुनाव प्रभारी डॉक्टर सतीश पूनिया मेरे साथ है। कल इनका जन्मदिन था, जैसलमेर आए, तनोट माता के दरबार में माथा टेका, आशीर्वाद लिया, बाड़मेर में जो है वो नवजात बच्चियों का आशीर्वाद लिया और आज जो है वो जैसलमेर में। सर, क्या लगता है जिस तरह से पश्चिमी राजस्थान में आप दौरा करके गए हैं, राजस्थान में उपचुनाव भी होने वाले हैं, वहां भी जाने का प्लानिंग चल रही थी, तो किस तरह देखते हैं हरियाणा के बाद क्या वही रणनीति यहाँ काम आएगी? क्योंकि लगातार जो है उपचुनाव को लेकर कई संशय बरकरार थे जिस तरह हरियाणा में।
हरियाणा की जीत से पार्टी के कार्यकर्ताओं में देश भर में उत्साह आया है। झारखंड और महाराष्ट्र में तो इसका असर होगा ही, लेकिन राजस्थान के कार्यकर्ताओं के बीच में और जनमानस के बीच में भी एक सकारात्मक संदेश है। और दूसरी तरफ पार्टी ने भी यहाँ जमीनी तौर पर और सरकार ने भी जो काम किया है उसका असर राजस्थान के जनमानस पर है। इतना कह सकता हूँ, जो तैयारी की जानकारी मुझे है, हम लोग इन उपचुनाव में अच्छा प्रदर्शन करेंगे।
हरियाणा में जिस तरह से लगातार हम कहे पार्टी के कुछ लोग भी नहीं मान पा रहे थे कि हरियाणा जीत लेंगे, काफी जो है वो उठापटक चल रही थी, किस तरह रणनीति बनाकर चुनाव जीते और क्या लगता है उसका इफेक्ट कितना रहेगा उपचुनाव पर?
देखिए, चुनाव आजकल इंजीनियरिंग और मैनेजमेंट का काम ज्यादा है और यदि कांग्रेस से कंपेयर करें तो संगठन में हम उनसे उत्कृष्ट हैं। प्रबंधन हमारा बेहतर था, रणनीति हमारी उनसे अच्छी थी, इलेक्शन कैंपेन हमारा बेहतर था, तो कुल मिलाकर हम लोग वहां उनसे 21 से पर हमें अंडरएस्टीमेट किया लोकसभा की 5 सीटें हारने के कारण, जबकि सत्यता ये थी कि बहुत प्रतिकूलताओं में, जिसमें किसान, जवान, पहलवान, ये संविधान आरक्षण को लेकर जो हमारे खिलाफ जो एक नकारात्मक कैंपेन कांग्रेस ने चलाया, वो पूरा तो नहीं, लेकिन आंशिक तौर पर ये भ्रम पैदा करने में सफल जरूर हुए थे। और उसके बाद हमें ये अवसर मिला था कि लोकसभा से विधानसभा के बीच में हम एक अच्छी तैयारी हम लोग कर लें। तो कुल मिलाकर केंद्र के जितने हमारे तमाम बड़े नेता थे उनका मार्गदर्शन बराबर था। रणनीतिक तौर पर हमारे चार प्रभारियों की टीम अच्छे तालमेल से काम कर रही थी और टीम हरियाणा के साथ मिलकर हमने एक अच्छी रणनीति वहां बनाई और जिसके कारण हम लोग वहां जीत हासिल कर पाए।
सर, जिस तरह से लगातार राजनीतिक गलियारों में भी चर्चा है, आपके कार्यकर्ताओं का भी एक जो है वो उत्साह है कि अब हरियाणा की जो जीत थी वो कहीं ना कहीं एक बड़ी जीत थी और उसके बाद आपका कद जो है वो पार्टी में बढ़ सकता है, क्या जिम्मेदारियां और पार्टी दे सकती है?
देखिए, मैं तो सामान्य कार्यकर्ता से जीवन शुरू किया और पार्टी ने मुझे बहुत प्रतिष्ठा दी, बहुत अवसर दिए और हरियाणा चूंकि चुनौती था लेकिन वो साबित हुई, तो इसलिए मुझे खुशी है कि मैं विनिंग टीम का हिस्सा हूं। पार्टी ने जो भरोसा दिया वो पूरा किया हूं। अब चूंकि हम लोग पार्टी की एसेट हैं, इसलिए हमारे बारे में हम नहीं, पार्टी निर्णय करती है। पार्टी जो भूमिका देगी, जिस समय देगी, जिस रूप में देगी, उसको पूरा करेंगे।
करें कि राजनीतिक गलियारों में जिस तरह से लगातार चर्चा थी कि इन्हें बड़ा कद मिल सकता है, तो उनका कहना है कि पार्टी जो जिम्मेदारी देगी उसे ये अपनी पूर्ण निष्ठा के साथ निभाएंगे। श्रीकांत एनडीटीवी, जैसलमेर।